प्रिय विद्यार्थियों, वंदे मातरम। राजस्थान प्रशासनिक सेवा 2021 का अंतिम परीक्षा परिणाम आ चुका है और आश्रम से चयनित विद्यार्थियों से लगातार हम आपको रूबरू करवा रहे हैं। ये सिलसिला लगातार चलेगा। तो आज मेरे पास जो बैठे हैं वो हैं अंकित गोदारा और उनकी धर्मपत्नी शिल्पी। तो अंकित जी, आपको राजस्थान प्रशासनिक सेवा 2021 में सत्यासीवीं यानी कि रैंक 87 प्राप्त करने पर बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद सर।
तो अंकित, कैसा लग रहा है आपको, क्या महसूस हो रहा है इस समय?
सर मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है क्योंकि पुलिस में जाना मेरे को बचपन से ही मुझे लगता था कि पुलिस में जाना एक अच्छा
ऑप्शन है, बिल्कुल है।
ऑप्शन है और वही मिल गया, तो ये तो बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा खुशी की बात है सर।
तो आपको शिल्पी कैसा महसूस हो रहा है कि भाई अंकित ने ये सफलता अर्जित की है और हमारे यहाँ पर रिवाज भी है कि थानेदार की पत्नी को थानेदारनी कहते हैं, गुरुजी की पत्नी को गुरुआणी कहते हैं, तो ठीक उसी प्रकार से DSP की पत्नी के लिए भी ऐसा ही शब्द प्रयोग किया जाता होगा, मैं मानकर चलता हूं। तो आपको क्या फीलिंग हो रही है?
हाँ जी सर, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई बंदा इतनी मेहनत करता है और उसको इतना अच्छा रिजल्ट मिल जाए तो औरों को भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो मुझे लगता है कि आज एक जना बना है तो इनके परिवार के भी बहुत लोग मेहनत करेंगे और साथ में मुझे भी और मेरी गुड़िया को भी इतना ही आगे मोटिवेट करेंगे।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि अंकित और शिल्पी की छोटी सी गुड़िया ख्वाहिश जो है वो भी आई हुई है, लेकिन छोटे बच्चे थोड़ा सा शोर ज़्यादा मचाते हैं, इसलिए इस Interview से, इस साक्षात्कार से हमने उसको पृथक रखा है। तो अंकित, आपकी ख्वाहिश जो है वो पूरी हो गई, लेकिन आपके भीतर एक प्रशासनिक अधिकारी, एक पुलिस अधिकारी बनने की ख्वाहिश किसने जगाई थी?
सर मैं 2015 के अंदर यहाँ पे सूरतगढ़ आया था भाटिया आश्रम में। इसके लिए मुझे मेरे पिताजी निहाल चंद जी गोदारा और माताजी अनिला देवी और मेरे बड़े भाई अमन, उसने बहुत मोटिवेट करके और उन्होंने मुझे तैयारी करने के लिए भेजा था सर सूरतगढ़ में। और वहीं से
इसका मतलब ये आपके परिवारजनों की ख्वाहिश थी कि आप एक प्रशासनिक, एक पुलिस अधिकारी बने और निसंदेह आपने उनकी इस इच्छा को पूर्ण किया। तो सबसे पहले आप बताइए कि जब 2015 में आप सूरतगढ़ आए, आश्रम में आए, तो मतलब उन्होंने किस वजह से आपको यहाँ पर भेजा, क्या जानकारी आपके परिवार को मिली आश्रम के बारे में?
सर उस समय 2012 की भर्ती का रिज़ल्ट आया था 2015 में सर।
हाँ बिल्कुल, मुझे अच्छी तरह से ध्यान है कि अगस्त में ये जुलाई में ये परीक्षा परिणाम आया था, जुलाई 2015 में।
जी सर। जी सर, और मैं अगस्त में सर यहाँ पे आ गया था 2015 में, 9 अगस्त।
हम्म ठीक है, ठीक है। वास्तव में वो एक बहुत ही अद्भुत परीक्षा परिणाम था आश्रम के लिए, एक टर्निंग पॉइंट था।
जी सर, उससे पहले मुझे जयपुर भेज रहे थे, लेकिन जैसे सूरतगढ़ में अच्छा परिणाम आया तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे भाटिया आश्रम है, आप वहाँ पे जाके एक बार ट्राई करो, अगर आपको अच्छा लगेगा तो। और सर फिर मैं यहाँ पे आया और बहुत अच्छा मुझे सहयोग और सब अच्छे साथी भी मिले और उनसे उनके साथ में मिलकर मैंने अच्छी पढ़ाई की सर।
अच्छा, एक बात है अंकित के तब आ, हम लोग ये फर्स्ट ईयर में कब और सेकंड ईयर में टाइगर और फाइनल ईयर में लोयन इस नाम से बैच नहीं चलाते थे। उस बैच का नाम कुछ और था, आपको याद है?
जी सर, उस समय छोटा बच्चा बैच हुआ करता था सर।
बिल्कुल, छोटा बच्चा बैच हुआ करता था और छोटा बच्चा बैच के अनेक विद्यार्थी अब प्रशासनिक अधिकारी बन चुके हैं, उनमें से आप भी एक हैं। तो यहाँ पर जब 2015 में आ गए तो आश्रम की एक स्ट्रेटेजी रहती है कि हम अपने विद्यार्थियों से सोशल वर्क भी बहुत सारा करवाते हैं, अन्य काम भी बहुत करवाते हैं। तो आपने भी क्या अन्य कामों में कोई भूमिका अदा की?
जी सर, यहाँ पे आश्रम में मेरे बहुत ही अच्छे मित्र हैं अब, जो पूरण सिंह जी और कुलवंत सिंह जी सर, वो दृष्टिबाधित हैं।
हम्म। हाँ बिल्कुल, दृष्टिबाधित हैं, दिव्यांग हैं।
जी सर, तो उन्हें आपने मुझे पढ़ाने का काम सौंपा था कि आप इनके साथ पढ़ेंगे। तो सर हम जाते थे हॉस्टल के अंदर और वहाँ पे उनके साथ में हम रीडिंग करते थे और पढ़ाते थे उनको।
हम्म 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 हम्म।
उसी से तैयारी भी बहुत अच्छी मजबूत हुई सर, और और लगा कि सोशल वर्क करके और इस
बिल्कुल, आदमी का कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है। और पूरण जी तो RAS एलाइड में चयनित हो चुके हैं, ईआई के पद पर कार्यरत हैं।
जी सर।
अच्छा, बड़ा बेनिफिट हुआ मुझे लगता है कि जब आपने उनको पढ़ाया, क्योंकि एक उदाहरण मैं आपको बता देता हूं कि अभी हमने आपकी मुलाकात करवाई थी श्री देवेंद्र सिंह भाटी से, जिन्होंने 113वीं रैंक प्राप्त की। देवेंद्र सिंह ने भी जो दृष्टिबाधित विद्यार्थी हैं उनको पढ़ाया और ऋषभ जैन जो वर्तमान में RAS हैं उनके पेपर राइटर का भी काम किया।
जी सर। हाँ जी सर।
तो निसंदेह लाभान्वित हुए आप ये सोशल वर्क या इन दृष्टिबाधित दिव्यांगों को पढ़ाकर।
जी सर।
अच्छा, फिर आप पहली बार कब RAS में उतरे या ये आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है?
नहीं सर, ये मेरा सेकंड अटैम्प्ट है। मैं 2015 में जैसे बीए स्टार्ट करी, आपने मुझे बीए करने के लिए कहा था, तो उसके बाद में मैं 2018 में मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई और उसी समय भर्ती आई थी सर 2018 की।
हम्म।
उसमें मैंने एग्ज़ाम दिया था और फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ था। Interview के बाद में मेरी सर ग्यारह सौ छब्बीसवीं रैंक आई थी।
हम्म, ग्यारह सौ छब्बीसवीं रैंक आई। तो आपकी जब ग्यारह सौ छब्बीसवीं रैंक आई तो आपको ये नहीं लगा कि अरे मैं तो तीन साल छोटा बच्चा बैच में काम करता रहा, मैंने RAS के बैच में भी काम किया, तो कहीं कोई दबाव फील नहीं हुआ?
सर एक बार ज़रूर डीमोटिवेट हुआ था, लेकिन सर वो मुझे इस बारे में पता था कि मैं जैसे तैयारी कर रहा हूँ और फर्स्ट अटैम्प्ट में मैं Interview तक पहुँचा हूँ, ये भी बहुत बड़ी बात है सर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो वो भी मुझे एक मोटिवेशन मिला उसका कि मैं कर सकता हूँ इसे। तो फिर मैंने उसको दूसरे अटैम्प्ट में किया और मुझे एटी सेवन्थ रैंक प्राप्त हुई।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। आ, लेकिन यहाँ पर मैं दर्शकों को बता देना चाहूँगा कि अंकित जो हैं वर्तमान में सेटलमेंट डिपार्टमेंट में पटवारी के रूप में कार्यरत हैं। तो पटवारी के लिए कोई अलग से तैयारी की थी या वैसे ही पेपर दिया तो RAS की इतनी ज़बरदस्त तैयारी थी कि आप पटवारी लग गए?
सर कोई अलग से तैयारी नहीं की थी। तीन चार दिन पहले ही पेपर था पटवारी का और वो मैं देने वाला नहीं था, लेकिन मेरी पत्नी ने मुझे कहा कि आप दे के आओ पेपर क्योंकि पास में सेंटर है, तो मैं देने चला गया था पेपर और सिलेक्शन हो गया सर उसमें।
हम्म। बिल्कुल, जो भी वो कई बार कहा भी जाता है कि हाथी के पाँव में सभी का पाँव आ जाता है, तो ठीक उसी प्रकार से आप तैयारी तो RAS की कर रहे थे और पटवारी जो है आपको बड़ी सरलता सहजता से प्राप्त हो गई।
जी
तो 2021 में क्या स्ट्रेटेजी रही पढ़ने की, कोई विधा, कोई ऐसी विशेष नई बात आप क्या हमारे विद्यार्थियों को बताना चाहेंगे?
सर। सर नई बात तो कुछ नहीं है, जो आप पांच बातें क्लास में बताते हैं वही पांच बातें होती है सर, उन्हीं को फॉलो करें तो बिल्कुल सिलेक्शन श्योर होता है सर।
हाँ बिल्कुल, आजकल मैंने ये बातें छः इनकी संख्या कर दी है।
जी सर।
आपके समय में थोड़ा पांच बातें मैं रिपीट किया करता था, मैं वो एक बात, वो छः की छः बातें एक बार रिपीट कर देता हूँ।
जी सर।
सबसे पहले तो जिस भी गुरु या संस्थान में आप जाएं उनमें पूर्ण श्रद्धा रखें, रोज़ क्लास में आएं, नोट्स बनाएं, टेस्ट प्रैक्टिस करें, दबाव में मत आएं और पेपर आपको देना है तो तैयारी आपको ही करनी पड़ेगी। तो अंकित, क्या आप संदेश देना चाहेंगे हमारे विद्यार्थियों को?
सर मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि किसी तैयारी में लंबा समय हो सकता है कई बार लग जाए, लेकिन अगर आप मेहनत करते हैं तो उसकी सफलता ज़रूर मिलेगी ही मिलेगी। आप अपने गुरु के अंदर और उनकी बनाई हुई स्ट्रेटजी पे, जैसे सर हमारा यहाँ पे बहुत आसान काम हो गया था कि हमें शेड्यूल मिल गया और हमें सिर्फ उसको पढ़ना है और हमें कोई भी टेंशन नहीं लेनी, सिर्फ पढ़ाई करते थे उसी हिसाब से, और आज परिणाम सामने है सर उसका।
बिल्कुल।
ठीक है, अब थोड़ी सी बात मैं शिल्पी से करना चाहूँगा। तो शिल्पी, मेरा ये प्रश्न है कि एक पति की सफलता में पत्नी की क्या भूमिका रहती है?
सर मैं ये मानती हूँ कि अगर सपोर्ट सिस्टम अपना स्ट्रॉन्ग हो तो बंदा किसी भी मुकाम तक पहुँच सकता है। और मैं अपनी तारीफ़ खुद नहीं कर रही, लेकिन मैं ये सोच रही हूँ कि मैंने थोड़ा इनको मोटिवेट किया और सपोर्ट किया, क्योंकि एक बच्चे होने के बाद एक सिंगल पेरेंट को संभालना मुश्किल हो जाता है बच्चे को। तो मैंने इनको प्रॉपर टाइम दिया, डिस्टर्बेंस कम रखी। बच्चा छोटा था लेकिन फिर भी ये सोचा कि नहीं पहले पढ़ाई ज़रूरी है, तो थोड़ा सेक्रीफाइस करके।
अच्छा, मैं मुझे ये बताइए कि ख्वाहिश ये नहीं कहती थी कि भाई अंकित तो पढ़ने में लगे हुए हैं कि भाई पापा मेरे साथ खेलो, या इस तरह की कोई डिमांड इसने नहीं की? हालांकि छोटी है।
नहीं सर, एक्चुअल में जब इनका मेंस हुआ था तब गुड़िया छः महीने की थी, तब इसको इतनी समझ नहीं थी। ये अपने पापा से डायरेक्ट छः महीने बाद ही मिली थी, जब हुई थी उसके छः महीने बाद ही इंटरेक्शन हुआ था अंकित के साथ। उसके बाद सर फिर इनका Interview था और जॉब थी, तब इनका आपस में।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो अभी हमारी बात चल रही थी अंकित गोदारा से, शिल्पी से और ख्वाहिश से। आ, हमारी बात जो है आजकल थोड़ा सा ट्रैक से हटकर हम इंटरव्यूज़ कर रहे हैं ताकि जो पढ़ाई के अतिरिक्त अन्य बातें हैं उनको भी अभ्यर्थी समझ सकें। तो ढेर सारी शुभकामनाएं अंकित, शिल्पी और ख्वाहिश। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।